And last but not the least sir value and contra fund sir इसके बारे में बताइए एक है दो है अलग है क्या है क्या ये?
दोनों अलग अलग तरह के हैं लेकिन जनरली इनको साथ में माना जाता है। वैल्यू फंड और जिन, जिनमें वैल्यू वही कॉन्ट्रा माने जाते हैं जिनमें कॉन्ट्रा वही वैल्यू माने जाते हैं। बड़ा बारीक सा फर्क है मैं पहले समझाता हूँ। हाँ। पहले वैल्यू फंड बता दूँ। वैल्यू फंड में भी सेम इक्विटी में पैंसठ परसेंट मिनिमम पैसा रहेगा। इन ये फंड उन शेयरों में पैसा लगा जा लगाता है जिनकी वैल्यू बहुत है लेकिन आज अभी मार्केट ने उसकी वैल्यू को समझा नहीं है या अंडर वैल्यू करके रखा है। कई बार हम बोलते हैं ना जैसे होल्डिंग कंपनियां हैं हाँ। और वो वैल्यू बहुत वैल्यू अनलॉकिंग होगी तो जो कंपनियां वैल्यू अनलॉकिंग करने वाली है उसके पहले अगर उनको फंड को लगता है कि इसमें वैल्यू है तो वो उसमें निवेश करते हैं। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, रिस्क थोड़ी सी ज़्यादा है और लॉन्ग टर्म के लिए करना पड़ता है। अच्छा। क्योंकि वैल्यू तो है हाँ। लेकिन वैल्यू वो निकल कर बाहर कब आएगी वो पता नहीं, वो लंबा समय लग जाता है।
वो नहीं पता है।
तो इसमें वैल्यू इन्वेस्टिंग में ज़्यादातर फंड मैनेजर क्या देखते हैं, पहले चीज़ तो ये कि कंपनी के फंडामेंटल बहुत अच्छे होने चाहिए और दूसरा ये कि उनका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कितना है दूसरी कंपनियों के मुकाबले में। अगर ये दोनों चीज़ें फिट है तो फिर उनकी कैलकुलेशन में ये बैठ जाता है कि चलो वैल्यू इन्वेस्टिंग के बेसिस पे हम वैल्यू फंड में पैसा लगा सकते हैं। तो ये ये आ, सीधी सीधी बात है जिसको आम भाषा में है ना, रुपए का माल पचास पैसे में, पचहत्तर पैसे में, चवन्नी में मिल रहा है क्या, है ना, वो वो देख के फंड मैनेजर शेयर खरीदता है।
करेक्ट।
दो फंड है जिसमें आप सोच सकते हैं, आदित्य बिरला सन लाइफ का एबीएसएल प्योर वैल्यू ये एक फंड है और निप्पॉन इंडिया वैल्यू फंड है, यहाँ पर दो जगह लगा सकते हैं आप पैसा।
ओके और sir contra fund?
Contra fund, contra जैसा नाम है कि आप मतलब दुनिया के विपरीत चलो, कॉन्ट्राडिक्टरी है ना, जो सब सोचते हैं उसके अलग।
कॉन्ट्राडिक्टरी।
कुछ कुछ शेयर ऐसे हैं जो आजकल चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल पिछले साल आईटी, फार्मा, मेटल कॉन्ट्रा हो गए। कैसे? किसी को आईटी नहीं लेना, किसी को फार्मा नहीं लेना, मेटल का भी ऐसा कि यार ये तो सब खराब है खराब है।
नहीं बस मेटल का भी पता नहीं था।
लेकिन कुछ कुछ फंड मैनेजर्स ऐसे होते हैं वो ये सोचते हैं कि यार जब सब खराब बोल रहे हैं तभी तो भाव अच्छे होते हैं, अभी वाली खराब है कभी तो अच्छे होंगे, तो वो कॉन्ट्रा बेट लेते हैं सबके आम धारणा के विपरीत।
करेक्ट।
रिपोर्ट्स आप देखोगे सबके डाउनग्रेड आएंगे, टारगेट नीचे करके आएंगे, लेकिन फंड मैनेजर सोचता है मैं तो इसी वक्त लूंगा, तो ये लेते हैं। यहाँ पे भी रिस्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि आप बाजार के ट्रेंड के विपरीत चल रहे हो और रिस्क एक तो नीचे जाने की है, दूसरे रिस्क ज्यादा लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहना पड़ सकता है। जरूरी नहीं कि आपने लिया तीन महीने में पैसा बन जाए, एक साल में बन जाए, तीन साल पांच साल ये इंतजार करवा सकता है। इसलिए Contra Fund है और Contra Fund में मैंने एक ही चुना है, बहुत बढ़िया फंड है ये एसबीआई Contra Fund, जिसमें यहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं तीन साल के रिटर्न पैंतालीस परसेंट के इसमें।
हम्म ठीक है चलिए तो हम।